हमने आपको दिल्ली के कई प्रेत बाधित जगहों से रूबरू करवाया है। आज इसी कड़ी में हम आपको दिल्ली की एक ऐसी मस्जिद से रूबरू करवाएंगे जहां पर रात ढलते ही जिन्नों की महफिल शुरू हो जाती है। इस जगह का नाम jamali kamali masjid है, जो कुतुब मीनार के नज़दीक स्थित है। बहुत कम लोग इस जगह के इतिहास के बारे में जानते हैं, जबकि मुगल काल में इसकी प्रसिद्धि कुतुब मीनार से भी ज़्यादा थी। लेकिन अब इस जगह को लोग केवल एक भूतिया जगह के अलावा किसी और नाम से नहीं जानते। यह मस्जिद मेहरौली जैविक पार्क के नज़दीक है, जो कि कुतुब मीनार के प्रवेश द्वार से पाँच सौ मीटर की दूरी पर है। इस मस्जिद में जमाली और कमाली की अलग-अलग कब्रें मौजूद हैं। इस मस्जिद में प्रवेश के लिए कोई शुल्क नहीं लगता और इसमें बने पार्क में अधिकतर बच्चे खेलते रहते हैं। आइए इस जगह की भूतिया घटनाओं से पहले इस मस्जिद के इतिहास के बारे में आपको बताते हैं। जमाली शब्द शेख हमीद बिन फजलुहा उर्फ जमाल खान से लिया गया है, जो कि अपनी कविताओं के लिए प्रसिद्ध सूफी संत थे। जमाल खान सिकंदर लोदी के शासनकाल में भारत आए थे और दिल्ली में ही बस गए। वैसे तो लोग उन्हें कई नामों से जानते थे, लेकिन उनकी कविताओं ने उन्हें जमाली नाम से मशहूर कर दिया। ऐसा माना जाता है कि सिकंदर लोदी उनकी कविताओं के इतने कायल थे कि उनके शब्दों का इस्तेमाल करके वो खुद भी एक कवि बन गए थे। मुगलों के शासनकाल में उन्हें बाबर के दरबार में जगह मिली, जो हुमायूं की मौत तक उस दरबार में रहे। ऐसा माना जाता है कि हुमायूं ने खुद जमाली की मौत के बाद उसका मकबरा बनवाया था। जमाल खान उर्फ जमाली का इतिहास तो आप लोगों ने जान लिया। अब हम आपको कमाली के इतिहास के बारे में बताते हैं।
वैसे तो कमाली का इतिहास रहस्यमयी है, क्योंकि इतिहास में उसके बारे में कहीं नहीं लिखा है कि वो जमाली के शिष्य थे या दूसरे कवि थे या फिर एक नौकर थे। कोई भी उनका असली नाम नहीं जानता, केवल कमाली ही लोगों की जुबान पर है। कमाली के बारे में बहुत सी कहानियां प्रचलित हैं, जैसे कमाली की कहानियों का श्रेय जमाली ले लिया करता था। वहीं दूसरी कहानी में ये बताया जाता है कि जमाली और कमाली दोनों भाई थे और जमाली अपनी कविताओं से प्रसिद्ध हो गया, लेकिन कमाली केवल सूफी संत बनकर रह गया। कुछ कहानियों में कमाली को एक औरत बताया गया है जो जमाली की पत्नी थी और कमाली की मौत के बाद जमाली ने उसका मकबरा बनवाया और हुमायूं ने जमाली की मौत के बाद उसकी पत्नी के करीब ही उसका मकबरा बनवाया। कुछ इतिहासकारों का ऐसा भी मानना है कि गुरु ग्रंथ साहिब बाबा फरीद के नाम से लिखी जाने वाली कविताएं जमाली ने लिखी थी। इस मस्जिद की नींव मुगल कालीन तरीके से रखी गई, लेकिन ये समय के साथ धुंधली हो गई। यहाँ पर प्रचलित अनहोनी घटनाओं की वजह से लोग यहाँ आने से डरते हैं। इस जगह के बारे में कई कहानियाँ प्रचलित हैं कि jamali kamali की रूह जिन्नों के साथ रहती है। कुछ लोगों का यह भी मानना है कि रात को यहाँ बिजली झपकना, जानवरों के चिल्लाने और अदृश्य परछाइयों को देखा गया है, जैसे कि कोई आपके नज़दीक खड़ा हो और आप उसे देख नहीं पा रहे हो। कुछ लोगों ने यह भी बताया कि मीनार के नज़दीक कोई थूकता है लेकिन नज़र नहीं आता। यहाँ पर रात को चलने वाली हवाएं इस जगह को और ज़्यादा डरावनी बना देती है। सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कहानी यह है कि रात को यहाँ पर जिन लोगों को थप्पड़ मारते हैं। वैसे यहाँ पर ज़्यादातर कहानियों में इस जगह पर जिन्नों के होने का जिक्र किया गया है। मुस्लिम मान्यता के अनुसार अल्लाह ने इंसानों को रेत से और जिन्नों को आग से बनाया है और जिन्न भी इंसानों की तरह अच्छे और बुरे दोनों तरह के होते हैं। कई बार जिन इंसानी दुनिया में प्रवेश कर जाते हैं और वीरान जगहों पर अपना कब्जा कर लेते हैं। ऐसा ही वाकया इस जगह पर हुआ है कि कई सालों से ये जगह वीरान थी, जब तक कि ए एस आई ने इसे संरक्षित नहीं कर लिया। जिन्नों ने इस जगह को अपना गढ़ बना लिया और हर रात उनकी यहाँ पर महफिल लगती है।
हालांकि इस मस्जिद की रखवाली करने वाले चौकीदारों ने यहाँ पर भूतों और जिन्नों के होने को नकार दिया है, लेकिन जगह साधारण होने के बजाय इन कहानियों की वजह से डरावनी हो गई। इन कहानियों के चलते कई लोग इस मस्जिद में घूमने आते हैं और इसके रहस्य को ढूंढते रहते हैं। अगर आपने भी ये जगह देखी हो तो आप इस जगह के रहस्य और अनुभव को अपने कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताएं।